कभी कभी कुछ ऐसी घटनाएँ होती हैं जिसे देखने के बाद इंसान के शरीर के रोंगटे खड़े हो जाते हैं और वो सिर्फ एक ही बात कहता है कि जो हुआ है काश ऐसा नहीं हुआ होता। लेकिन जब उसकी अंदर की सच्चाई पता चलती है, जब उसकी पीछे की सच्चाई पता चलती है, तो फिर वही इंसान कहता है कि जो हुआ है बहुत अच्छा हुआ है, बल्कि ये काम बहुत पहले हो जाना चाहिए था। उनके चेहरे पे थोड़ी सी भी अफसोस झलक नज़र नहीं आती है। आज की भी केस में बिल्कुल कुछ ऐसे ही होता है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो सच्ची घटना आपको मैं सुनाने वाला हूँ, ये सच्ची घटना है दिल्ली राजधानी का एक इलाका पड़ता है नरेला। ये घटना है 3 सितंबर 2021 के शाम को लगभग 7 से 8 बजे के करीब। एक दंपति अपने बेटे के साथ दिल्ली के ही ओखला फेज टू से नौकरी करने के बाद जब अपने घर पहुंचते हैं और जब अपने घर के अंदर एंट्री करते हैं तो देखते हैं कि उसके घर के अंदर कमरे के चारों तरफ बहुत सारे खून के छींटे पड़े हुए थे और उसी कमरे में उसी का छोटा बेटा जो दसवीं क्लास का छात्र था, जिसकी उम्र मात्र सत्रह साल थी, काफ़ी गंभीर अवस्था में पड़ा हुआ था। उसके शरीर पे भी काफ़ी खून के धब्बे पड़े हुए थे। उसकी साँसें तो चल रही थी, लेकिन ना तो वो हिल रहा था ना डोल रहा था। जब ऐसी स्थिति में अपने बेटे को देखते हैं, वो काफ़ी घबरा जाते हैं। वो तुरंत उसे उठा करके और एरिए के हॉस्पिटल में ले जा करके एडमिट कराते हैं। डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट तो करते हैं, लेकिन साथ ही साथ नरेला थाने में इन्फॉर्म कर देते हैं। इससे पहले कि पुलिस हॉस्पिटल में पहुंचे उस बच्चे के पास, उस बच्चे की मौत हो जाती है। जब पुलिस हॉस्पिटल पहुंचती है तो उस बच्चे के शव को अपने हिरासत में लेकर के और पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। अगले दिन उसका रिपोर्ट भी आ जाता है, जिससे साफ पता चलता है कि उसके ऊपर किसी ने तेज़ धार हथियार से काफ़ी बार हमला किया था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। पुलिस जब उसके घर वालों से इसके बारे में पूछताछ करते हैं तो घर वाले बताते हैं कि हमारे घर में चार सदस्य हैं, पति पत्नी, एक बड़ा बेटा और एक छोटा बेटा। एक बेटी भी है जिसकी उसी के मोहल्ले में एक लड़के से लव मैरिज उसने शादी कर ली थी एक साल पहले। पुलिस उसके घर में काफ़ी छानबीन करती है, पुलिस को कोई भी सबूत नहीं मिलता है। फिर पुलिस उस बच्चे के स्कूल से लेकर के और लव अफेयर का एंगल जब चेक करती है तो पुलिस के हाथ में इस लव अफेयर का भी कोई एंगल नहीं मिलता है। पुलिस फिर उस गली मोहल्ले की तमाम सीसीटीवी की खंगालना शुरू करती है, लेकिन बदकिस्मती से पुलिस वाले का हाथ में वहाँ से भी कोई सबूत नहीं मिल रहा था। पुलिस वाले भी काफ़ी हैरान परेशान थे कि आखिर इस बच्चे के घर के अंदर आ कर के और ये अंजाम कैसे किसने दे दिया है।
पुलिस को कहीं ना कहीं शक उसके घर वालों पे ही जा रहा था। पुलिस वाले जब उसके माता पिता और उसके बेटे से पूछताछ करते हैं तो वो कहते हैं कि साहब, हम हर रोज़ के तरह तीन सितंबर को भी अपनी ड्यूटी गए थे। पुलिस जब उनके कंपनी से पता करती है तो पता चलता है कि ये तीनों अपने टाइम से ड्यूटी गए थे और अपने टाइम से ही घर वापस आए थे। पुलिस को समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर इस केस को सुलझाएं कैसे, क्योंकि उनके हाथ कोई भी सबूत आ ही नहीं रहा था। लेकिन मात्र एक छोटा सा क्लू जो ना तो घर वाले बता रहे थे और ना ही पुलिस का भी उस पर ध्यान जा रहा था। पुलिस जब उसके घर वाले से पूछते हैं कि आप जब घर में आए थे तो आपने क्या देखा था, तो घर वाले बड़ा अजीब सी बात कहते हैं। कहते हैं कि साहब, जब हम घर आए थे, घर का जब ताला हमने खोला तो हमने घर का ऐसा नज़ारा देखा। पुलिस बस इसी बात को पकड़ लेती है कि आपने अपने घर में ताला क्यों लगाया था, जब आपका लड़का घर के अंदर था तो आपने ताला क्यों लगाया था, और अगर ताला आपने लगाया था तो इसकी चाबी थी किसके पास। माँ बाप बताते हैं कि साहब, उस ताले की तीन चाबी है, एक हमारे पास है, एक घर के अंदर ही होता है और तीसरा मेरी बेटी के पास है। जब हम लोग नहीं रहते हैं तो कभी-कभी वो हमारे घर आया जाया करती है। पुलिस उसके बेटी से जब पूछताछ करती है तो वो कहती है कि साहब, तीन सितंबर को मैं मार्केट गई थी। पुलिस जब इस एंगल को छानबीन करती है तो इसे साफ पता चल जाता है कि वो मार्केट गई थी। पुलिस जब उस लड़की के पति मुकेश से पूछताछ करती है तो वो भी कहता है कि साहब, मैं भी मार्केट गया था। थोड़ी देर बाद फिर पुलिस मुकेश से पूछताछ करती है तो मुकेश कोई और बहाना बनाता है, मतलब कि पहले जो उसने जवाब दिया था और दूसरी बार जो जवाब दिया था वो दोनों तालमेल नहीं खा रहा था। पुलिस को कहीं ना कहीं शक उस लड़की के पति मुकेश के ऊपर चला जाता है। पुलिस जब मुकेश से सख्ती से पूछताछ करती है तो आखिरकार मुकेश अपना जुर्म कबूल कर लेता है। लेकिन जब इसकी कहानी बताता है तो वाकई में दोस्तों कहीं ना कहीं इंसानियत शर्मसार हो जाती है। वो लड़की जिसका नाम है पूजा, एक साल पहले अपने ही कॉलोनी के मुकेश कुमार से लव मैरिज शादी की थी। रक्षाबंधन के दिन ये लड़का जिसका उम्र सत्रह साल है, जिसका नाम राहुल है, अपने बहन के घर जाता है, लेकिन राखी बंधवाने वो शाम को घर जाता है। लेकिन जब राखी बंधवा लेता है तो अपनी बहन से जिद करता है कि मुझे घर नहीं जाना है, मुझे रात को यहीं पे ठहरना है। उसकी बहन काफ़ी उसे मनाती है और कहती है कि पास में ही घर है, चले जाओ, लेकिन वो काफ़ी जिद पे अड़ा हुआ है कि नहीं, मुझे रात को आज तुम्हारे ही घर ठहरना है। उस लड़की का पति मुकेश भी कहता है कि रहने दो, क्या बात है, भाई है तुम्हारा, आज रह जाएगा तो क्या दिक्कत है। वो रात में रुक जाता है, लेकिन रात में जब रुकता है तो एक बार फिर से जिद करता है कि मुझे तुम्हारे ही साथ सोना है, मैं किसी दूसरे कमरे में नहीं जाऊंगा। उसकी बहन काफ़ी समझाती है कि बगल के कमरे में चले जाओ, लेकिन वो नहीं मानता है। उसका जीजा जो मुकेश है वो कहता है कि कोई बात नहीं है, तुम्हारा भाई है, सोने दो, क्या दिक्कत है, सुबह उठ के चला जाएगा।
वो अपने पति की बात, मुकेश की बात मान लेती है। रात में दोनों एक ही कमरे में सोते हैं और मुकेश बगल के कमरे में सोने चला जाता है। लेकिन थोड़ी समय बीतने के बाद मुकेश जब अपने कमरे में जाता है और कमरे की हालात जब देखता है तो उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। दरअसल उसका साला और उसकी पत्नी दोनों ही बिस्तर पे नग्न अवस्था में थे और दोनों एक दूसरे के साथ संबंध बना रहे थे, लेकिन जो राहुल था वो अपनी बहन के साथ ज़बरदस्ती संबंध बना रहा था। मुकेश जब ये हालात देखता है, ऐसी स्थिति देखता है, वो काफ़ी गुस्से में आ जाता है और उसी टाइम अपने साले को उस घर से निकाल देता है और उसे वापस उसके घर भेज देता है। लेकिन मुकेश जब इसके बारे में अपनी पत्नी पूजा से पूछताछ करता है तो पूजा कहती है कि ये घटना पहली बार नहीं है, शादी से पहले भी ये मेरे साथ कई बार ज़बरदस्ती ऐसा कर चुका है। जब ये बातें सुनता है मुकेश, वो काफ़ी टेंशन में आ जाता है और मन ही मन सोच लेता है कि इसका कुछ न कुछ उपाय करना पड़ेगा। मुकेश काफ़ी राहुल को समझाने की कोशिश करता है कि आइंदा से ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए। राहुल जो कि ये गलती कर चुका था, वो पकड़ा भी जा चुका था, लेकिन इसके बावजूद भी मुकेश से कहता है कि मैं ये हमेशा करूँगा, तुम्हें जो करना है कर लो। फिर मुकेश एक प्लान बना लेता है और सोच लेता है कि इस राहुल को अब इस दुनिया से किसी भी तरीके से हटाना ही पड़ेगा, वरना ये समाज में हमें कहीं भी मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ेगा। और होता भी बिल्कुल यही है। तीन सितंबर को हर रोज़ के तरह जब उसके माता पिता और उसके भाई ओखला के लिए ड्यूटी को निकल जाते हैं और जब उसकी पत्नी पूजा मार्केट चली जाती है तो उस घर का चाबी ले करके मुकेश और राहुल के घर पहुंचता है। उसके घर का ताला खोल करके उसके घर के अंदर एंट्री करता है और किसी तेज़ धार हथियार से उसके ऊपर हमला करके और उसे मौत के नींद सुला देता है और फिर उस घर में उसी चाबी से उसका ताला लगा करके घर वापस आ जाता है। वाकई में दोस्तों, जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताता है तो पुलिस वाले भी सोच में पड़ जाते हैं कि इसने जो किया है ये गलत किया है या सही किया है। इसके बावजूद भी पुलिस वाले कहते हैं कि अगर तुम्हारे साले ने कुछ गलत किया था तो तुम्हें पुलिस की मदद लेनी चाहिए थी, तुम्हें कानून अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए था, तुमने अपराध किया है और जब अपराध किया है तो इसकी सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगी। पुलिस फिलहाल अशोक कुमार को अपने हिरासत में लेकर के गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करके और जेल भेज दिया है। वाकई में दोस्तों, जब ये कहानी आस पड़ोस के लोगों को पता चलती है तो लोगों का भी सिर्फ एक ही कहना था कि जो अशोक ने किया था बिल्कुल सही किया था। ऐसे लोगों को हमारे समाज में तो क्या इस दुनिया में रहने का कोई अधिकार नहीं है। पर दोस्तों, मैं आपकी राय जानना चाहता हूं कि जो अशोक ने किया था वो सही किया था, क्या उसे पुलिस की सहारा नहीं लेना चाहिए था? शायद अगर पुलिस का सहारा लिया होता तो राहुल शायद आज इस दुनिया में होता और उसका कोई ना कोई सही तरीके से उपाय ज़रूर निकाला गया होता। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का मकसद मुझे किसी को परेशान नहीं करना है, किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाना है, बस आपको बताना है आप जहां भी रहें सुरक्षित रहें और अपनों का ख्याल रखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।